अठारह की क्रांति के महानायक वीर कुंवर सिंह के वंशज की आरा में मौत हो गई है और वो भी मौत सामान्य मौत नहीं है। दरअसल सुरक्षा कर्मियों की पिटाई के कारण वीर कुंवर सिंह के परपोते कुंवर रोहित सिंह उर्फ बबलू सिंह की मौत हो गई है। नमस्कार, आप Bihar InShots देख रहे हैं, मैं हूं परमवीर सिंह। कल आरा में काफ़ी बवाल हुआ और वो जो बवाल है अभी भी जारी है। दरअसल स्वतंत्रता सेनानी वीर कुंवर सिंह जो कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के महानायक थे, Bihar के लाल जिस पे पूरा देश गर्व करता है, लेकिन उनके ही वंशज पर प्रहार हुआ है। आरा में दरअसल जो उनके परपोते हैं जिनका नाम कुंवर रोहित सिंह उर्फ बबलू सिंह है, उनकी पिटाई के कारण मौत हो गई है। क्या पूरा मामला है, चलिए आप हमको बताते हैं। मंगलवार को स्वर्गीय कुंवर विजय सिंह के पुत्र कुंवर रोहित सिंह की मौत के बाद जगदीशपुर में बवाल मच गया। परिजनों ने Veer Kunwar Singh के किले में तैनात सीआईटी के जवानों द्वारा पिटाई किए जाने से मौत होने का आरोप लगाया है। रेफरल अस्पताल के प्रभारी पर इलाज नहीं करने का भी आरोप है। कुंवर रोहित सिंह के शरीर पर जख्म और चोट के निशान मिले। युवक की मौत के बाद स्थानीय लोगों ने पाँच घंटों तक हंगामा मचाया। मामले की सूचना मिलते ही SDM Seema Kumari, SDPO Shyam Kishore Ranjan, CO Kumar Kundan Lal police बल के साथ पहुंचे। मृतक की माता सह भाजपा नेत्री pushpa singh ने बताया कि रोहित ने किला परिसर में सीआईटी जवानों द्वारा किए जा रहे गलत कार्यों का विरोध किया था, जिस पर मारपीट कर रेफरल अस्पताल के गेट के सामने फेंक दिया। एसडीपीओ श्याम किशोर रंजन ने इस मामले को लेकर कहा कि पूरे मामले की छानबीन की जा रही है, दोषियों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। लेकिन ये जो मामला है वो काफ़ी गंभीर बताया जा रहा है। जो वीर कुंवर सिंह किले के सुरक्षाकर्मी हैं उनके ऊपर ये आरोप लग रहा है कि उन्होंने रोहित सिंह के साथ मारपीट की और मारपीट करके उन्हें रेफरल अस्पताल के सामने फेंक दिया। वहीं रेफरल अस्पताल के जो डॉक्टर हैं उनके ऊपर भी आरोप लगाया जा रहा है कि उन्होंने रोहित सिंह का इलाज नहीं किया, जिसके कारण उसकी मौत हो गई। अब इस मामले को लेकर Bihar की राजनीति भी गर्म हो रही है, खास करके जो राजद के नेता हैं, जो विपक्ष है, वो अब इसको लेकर सवाल उठा रहे हैं। राजद की नेत्री Lovely Anand वो भी अब इस मामले को लेकर सरकार के खिलाफ मोर्चा खोलने जा रही है। वो आज आरा जाएंगी और रोहित सिंह के परिजनों से मुलाकात करेंगी। पूरा क्या मामला है यह भी जानने की वो कोशिश करेंगी और सरकार और प्रशासन से सवाल पूछेगी। वहीं सोशल मीडिया के माध्यम से भी रोहित सिंह के समर्थन में लगातार सवाल उठ रहे हैं। लोग पूछ रहे हैं कि आखिर यह कैसा व्यवहार है, कैसे सुरक्षाकर्मियों के द्वारा एक स्वतंत्रता सेनानी के परिजनों और वंशजों पर अत्याचार किया गया और मारपीट करके उसे ख़त्म कर दिया गया है। कहीं ना कहीं अब ये जो मामला है काफ़ी तूल पकड़ रहा है। वहीं राजद के विधायक chetan anand ने भी इस मामले को उठाया है। उन्होंने फेसबुक पर इस मामले को लेकर लिखा है कि अठारह के महानायक बाबू Veer Kunwar Singh के परपोत कुंवर रोहित सिंह को प्रशासन के द्वारा पीट के हत्या कर दी गई। सरकार की तानाशाही में अब बस यही देखना बाकी रह गया था। कुशासन की सरकार को यह चेतावनी है कि हम यह बर्दाश्त नहीं करेंगे। दोषियों पर जल्द से जल्द कार्रवाई हो, अन्यथा जनाक्रोश के लिए तैयार रहें। विनम्र श्रद्धांजलि। इसके साथ ही उन्होंने ये बताया है कि आज पूर्व सांसद Lovely Anand आरा जा रही हैं। तो कहीं ना कहीं अब बाबू Veer Kunwar Singh के परपोत्र कुंवर रोहित सिंह की मौत को लेकर बवाल मच गया है। अब आरा में जो नेता हैं वो भी जुट रहे हैं और प्रशासन पुलिस के खिलाफ खूब नारेबाजी भी हो रही है। परिजन भी सीधे सीधे प्रशासन और पुलिस पर ही आरोप लगा रहे हैं। उनका कहना है कि रोहित सिंह को जानबूझकर टारगेट किया गया है, क्योंकि रोहित सिंह लगातार सामाजिक कार्य से जुड़े रहते थे और समाज को लेकर आवाज़ उठाते थे। कोई भी अगर कहीं भी प्रशासन के द्वारा कुछ गलत होता था तो रोहित सिंह सबसे पहले जाकर वहां आवाज़ उठाते थे, इसलिए उन्हें टारगेट किया गया है। इसके साथ ही यह भी कहा जा रहा है कि वीर कुंवर सिंह के किले में कुछ गलत काम हो रहा था, जिसका विरोध रोहित सिंह कर रहे थे, जिसके कारण जो वहाँ के सुरक्षाकर्मी हैं उन्होंने इनके साथ मारपीट की और मारपीट कर इन्हें रेफरल अस्पताल के बाहर फेंक दिया, गेट के सामने फेंक दिया। लेकिन अस्पताल के जो डॉक्टर हैं उन्होंने इनका इलाज नहीं किया, जिस कारण इनकी अब मौत हो गई है। तो इस मामले को लेकर काफ़ी हंगामा हो रहा है। तो बहरहाल अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो तुरंत कर लें। रोहित सिंह की मौत को लेकर आप क्या सोचते हैं कमेंट करके बता सकते हैं। ये वीडियो आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को भी लाइक कर लें। धन्यवाद।